हेलो एवरिवन मैं आपकी अपनी डाइटीशन आरती बसीन आपकी हेल्थ कोच और डाइट प्लानर पिछले वीडियो में हमने बात की है वेट लॉस और उसके साथ ही वेट लॉस से जुड़े कॉंप्लिकेशन जैसे फीमिल्स में पीसी ओडी या पीसी ओस पर इनी टॉपिक है क monkeys से रिलेटेडपि सारी स्वाल मुझे मिल हैं आपके मन में इत्ते सारे सवाल हैं तो मैंने सोचा क्यो ना इस बारी सिरफ आपके सवालों के मैंने आपके सारे questions में से कुछ questions पिक किये हैं जो की काफी मैंने देखे काफी लोगों ने मुझसे पूछे थे तो आज में सब उनके ही answer देने वाली हूँ तो आप video end तक जरूर देखेगा हो सकता है आपको आपके questions का भी answer मिल जाए तो पहला question पूछा है what is a big no in PCOS क्या PCOS के लिए dairy products होड़ना जरूरी है और यह question काफी सारे लोगों ने पूछा है fact यह है कि dairy products में calcium और protein होता है PCOS में अकसर dairy products लेने को मना किया जाता है यह products जो है इनमें carbohydrates जो है वो जादा होता है और इससे जो weight जो है वो increase हो जाता है तो आप dairy products ले सकते हैं but in limits as excess of everything is harmful second question मुझसे पूछा है शुभम ने दिल्ली से करोना की medicine से sugar level बढ़ गया है diet में क्या changes करें शुभम जी ने काफी important question पूछा है COVID की medicine से mostly steroid लिये जाते हैं जिसमें हम करोना को तो हरा गयते हैं बट हमारा जो blood sugar level है वो बढ़ जाता है तो हमें अपनी diet में add करना चाहिए protein low fat dairy इस पे आप जादा focus करें oily foods और fry food कम करें water intake को आप increase कर सकते हैं तो next question पर चलते हैं next question है क्या diabetic होने से PCOS के chances बढ़ जाते हैं हाँ diabetic females में PCOS होने के chances जो है वो जादा होते हैं क्योंकि increased sugar levels से insulin resistance के chances बढ़ जाते हैं साथ ही weight gain भी हो जाता है पर हाँ कुछ बातों का ध्यान रखकर आप PCOS का risk कम कर सकते हैं मेरी lifestyle change करें diet और exercise का perfect balance जो है वो आप बनाए रखें next question जो पूछा गया है यह उजयन से पल्लवी जी ने पूछा है कि PCOD में सिर्फ diet changes से periods को regular कैसे कर सकते हैं तो पल्लवी जी diet changes के लिए आप मेरा video फॉलो कर सकते हैं मैंने PCOD का diet chart उसमें बताया है लिंक जो है आपको description box में मिल जाएगा और इसके साथ अगर आप diet के साथ regular exercise और अगर आप focus करेंगे अच्छी diet पर तो आपको results जो है वो जादा अच्छे मिलेंगे next question पूछा है भारती जी ने are legumes good for weight loss? articles कहते हैं कि legumes से estrogen level बढ़ता है कुछ legumes होते हैं जिससे estrogen level बढ़ता है but not all legumes moderate quantity में लेने से कोई negative effect नहीं होता in fact weight loss में आपको help मिलेगी next question जो है वो है जो कि बार बार मुझे comment box में भी मिलता है कि sugar की जगा अगर हम jaggery या honey लें तो उससे काम चलेगा क्या? jaggery हो या honey calories तो दोनों में ही होंगी बट ये sugar से better option है तो आप इसे replace कर सकते हैं बट मैं ये नहीं कहूंगी कि आप उन्हें जादा quantity में लें next question पर चलते हैं बडोदरा से अपूर्वा पूछती है कि माम जिम जाने के साथ भी क्या हम PCOD के लिए ये diet plan फॉलो कर सकते हैं अपूर्वा हर body की calorie requirements different होती है जो कि age, height, weight और exercise पर depend करती है ये diet plan आप general follow कर सकते हैं अगर आपकी activity level जो है वो moderate है लेकिन otherwise मैं आपको suggest करूंगी कि आप मुझसे concern करें और हम customized diet plan follow कर सकें और आपके लिए बना सकें last week ऐसा question है जो comment box से लेकर DM तक सबसे उपर है इवन family functions में भी मुझसे पूछा जाता है कि weight loss के लिए dinner skip करना है क्या जैसे मैंने पहले भी कहा है कि don't skip your meals Meals skip करने से energy loss होती है आप रात का खाना जल्दी खा लीचे, at least two hours before of your sleep light dinners रखें, खाने के थोड़ा सा तहल सकते हैं बट धीरे धीरे ही आपने तहलना है आस्टिंग अक्सर लोग follow करते हैं जिस पर मैं जल्दी है video लेकर आने वाली हूँ और वो हर किसी के लिए नहीं है तो किसी भी चीज को आप blindly follow ना करें और कोई भी मिथ आपको blindly follow ना करें तो आज के लिए इतना ही आपके भी कोई questions है या doubt है तो आप comment box में drop कर दीजिए मैं आपकी सारी queries के reply जरूर करूंगी वीडियो को like कीजिए subscribe my channel और bell icon प्रेस करना ना भूलिएगा क्योंकि अगली जो वीडियो है बहुत ही informative आने वाली है तो आप उसको miss नहीं कीजिए and bell icon अभी प्रेस कीजिए bye for now